Hello friends, my name is Sudhir, let's start today's session. हम लोग environment ecology पढ़ रहे थे। लास्ट वाली क्लास में हमने कंपोनेंट ऑफ ecosystem में अबायोटिक कंपोनेंट को ख़त्म कर दिया। आज हम बायोटिक कंपोनेंट को समझने की कोशिश करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको हिस्ट्री एंड कल्चर की क्लासेस लेनी है तो Unacademy पर Abhishek Srivastava सर की क्लासेस ले सकते हैं। डिटेल जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके अलावा आप TT100 करके कूपन कोड है, यूज कर सकते हैं ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट अवेल हो सके Unacademy के कोर्सेज पे। चलिए, तो हमने अबायोटिक कंपोनेंट समझ लिया था, हमने रेन को अच्छे से समझा था, हमने लाइट को अच्छे से समझा था कि light, rain, temperature, atmosphere, altitude ये कैसे एक प्रकार से लिमिटिंग फैक्टर हैं। लिमिटिंग फैक्टर क्या होता है अब आप बता सकते हैं, जिन्होंने पढ़ा है वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएँ कि लिमिटिंग फैक्टर क्या होता है। ठीक है, तो हमने आप लास्ट वाली क्लास में समझ लिया था कि कैसे rain, light, temperature, salinity, altitude, frost ये सब लिमिटिंग फैक्टर हैं। आज हम लोग बायोटिक कंपोनेंट यानी कि जिसमें लाइफ होती है उसको समझने की कोशिश करेंगे। प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, Consumers क्या होते हैं, Decomposers क्या होते हैं, डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे आज की क्लास में। चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहीं पे थे, कंपोनेंट ऑफ ecosystem समझ रहे हैं की कोशिश कर रहे थे। ये हमारा लास्ट चैप्टर है इस वाले पोर्शन का, इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा। तो कंपोनेंट ecosystem में हमने अब तक समझ लिया है, पढ़ लिया है abiotic component, air, salinity, soil, temperature, light, water, pH, ये सब मैंने समझा दिया आपको, ह्यूमिडिटी, मिनरल्स, सब मैंने आप, आपको डिटेल से चीज़ें समझा दी हैं। अब आते हैं अपने बायोटिक कंपोनेंट। बायोटिक कंपोनेंट, भाई बायोटिक कंपोनेंट में क्या पढ़ना है? मेजरली बायोटिक कंपोनेंट के अंतर्गत तीन चीज़ें होती हैं। एक तो होते हैं बायोटिक में, बायोटिक का मतलब सिंपल सी बात है लाइफ, जैविक लिखा हुआ है, लाइफ, लिविंग बीइंग, जिसमें जान हो, ठीक है, उनको बोलते हैं बायोटिक कंपोनेंट। तो जान किसमें है? क्या प्रोड्यूसर्स में है, क्या Consumers में है, क्या Decomposers, Decomposers में? हाँ बिल्कुल, इन तीनों में जान है, तीनों में लाइफ है, इसलिए हमने इसको रखा है बायोटिक कंपोनेंट के अंतर्गत। बायोटिक कंपोनेंट के अंतर्गत तीन कैटेगरी होती है। एक होते हैं प्रोड्यूसर्स। प्रोड्यूसर्स कौन होते हैं? प्रोड्यूसर्स वो होते हैं जो अपना भोजन खुद बनाते हो, ऐसे लिविंग बीइंग या ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना फूड खुद बनाते हों, उनको बोल देते हैं क्या है वो, प्रोड्यूसर्स हैं। फॉर एग्जाम्पल, इसका कोई एग्जाम्पल बताइए, बहुत सिंपल सा example, fifth class, six class, fourth class से पढ़ते चले आए हैं इसका एग्जाम्पल, प्लांट्स, पेड़ पौधे Photosynthesis प्रोसेस से, ठीक है, Photosynthesis प्रोसेस से क्या करते हैं, अपना भोजन खुद बनाते हैं, इनको फूड के लिए किसी और पे डिपेंड नहीं रहना होता है। तो जो फूड के लिए किसी और पे डिपेंड ना हो उनको क्या बोलते हैं? वो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं। उनको, उनके लिए वो जो प्रोड्यूस करते हैं वो खुद से प्रोड्यूस करते हैं, वो किसी और के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं। इनको कुछ और नामों से जाना जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इनको एक तो प्रोड्यूसर्स हो गए, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स मैंने बोल दिया, पीपी बोल सकते हैं इसको, कलर चेंज कर लें एक बारी पेन का, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स बोल सकते हैं, तो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स, प्राइमरी प्रोड्यूसर, ठीक है। सेकेंडली इनको क्या बोलते हैं? Autotrophs, यहाँ पे लिखा हुआ है Autotrophs, मतलब खुद से उत्पादन करने वाले, स्वतः उत्पादी, स्वतः पोषक, Autotrophs खुद से पोषक करने वाले, ठीक है, Autotrophs. इनको और क्या मतलब क्यों बोलते हैं Autotrophs? इनको ये सेल्फ नरिशमेंट करते हैं, सेल्फ नरिशमेंट करते हैं, सेल्फ नर्सिंग होते हैं, ठीक है। तो सेल्फ नरिशमेंट के कारण से इनको Autotrophs बोला जाता है। एग्जाम्पल्स के तौर पे याद करिए कौन सा एग्जाम्पल है, उसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया प्लांट, ठीक है। उसके अलावा कुछ बैक्टीरिया, कुछ टाइप के बैक्टीरियाज, इसमें एक एग्जाम्पल बताइए, सोचिए कुछ बैक्टीरिया, एक एग्जाम्पल बताइए एक बैक्टीरिया का, cyanobacteria, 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 okay. Cyanobacteria एक example of primary producers, autotrophs. Blue green algae इसी को बोलते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है। ये Photosynthesis प्रोसेस करते हैं और Photosynthesis से अपना फूड उत्पन्न करते हैं। दूसरा कौन है? दूसरा है Consumers. Consumers क्या होते हैं? उनको बोलते हैं Heterotrophs, परपोषी, जो दूसरे पर डिपेंड करते हैं, यानी कि जो अपना फूड खुद से ना बनाए, जो अपना फूड खुद से ना बनाए उनको क्या बोल देंगे हम? ये Consumers हैं। Decomposers क्या है? जो ये प्राइमरी प्रोड्यूसर्स और Consumers को डिकम्पोज करें, अपघटन करें उनका, और उनके अंदर जितनी भी गैसेस हैं उनको बाहर करें, और ये जो Consumers हैं या प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं इनके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं उस न्यूट्रिएंट्स को खा के जिंदा रहें तो उनको बोल देते हैं ये Decomposers हैं। अब एक एक को हम लोग डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। ओवरव्यू मैंने आपको यहाँ पे दे दिया है। ओके, चलिए मूव करते हैं प्राइमरी प्रोड्यूसर्स पे, Autotrophs पे, या जो ऐसे जो सेल्फ नरिशमेंट करते हैं उन पे। तो देखिए मैंने जैसे कि एग्जांपल्स आपको बता दिया, अब सारा कुछ चीज़ें मैंने समझा दी हैं एक बारी में। क्या चीज़ है? ऐसे जो अपना फूड खुद से प्रोड्यूस करते हो, फूड प्रोडक्शन खुद से करते हो, किसके थ्रू? Photosynthesis के थ्रू, ठीक है। और एक चीज़ और जो हम लोग अक्सर गलती करते हैं कि जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं उनको सिर्फ हम Photosynthesis का एग्जाम्पल दे दे देते हैं कि हाँ ये Photosynthesis करते होंगे और उसके कारण से, तो सिर्फ Photosynthesis नहीं बल्कि Chemosynthesis, Chemosynthesis, ठीक है, केमिकल सिंथेसिस यहाँ पे दिया हुआ, केमिकल सिंथेसिस के थ्रू जो अपना फूड खुद से प्रोड्यूस, कुछ भी तरीके से, तरीका कोई भी हो, उत्पादन करो, फूड किसी दूसरे पे डिपेंड ना करो, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के अंतर्गत आ जाओगे आप, Autotrophs कहलाओगे आप, सेल्फ नरिशमेंट वाले प्लांट्स कहलाओगे आप, एनिमल ऑर्गेनिज्म कहलाओगे आप। तो खुद से अगर हम खुद से अपना ऐसे ऐसे हाथ ऊपर कर दे और हमारे धूप लगे, वो धूप वाली धूप फिल्म देखी थी ना, ठीक है, कोई मिल गया, कोई मिल गया में क्या था, वो धूप धूप खा के वो क्या करता था, खुद को एनर्जेटिक कर लेता था। तो क्या था वो, वो सेल्फ नरिशमेंट करता था, वो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स था, उस पर कोई डिपेंड हो सकता था जादू पे। तो अगर हम भी ऐसे हाथ कर दें और हाथ करने से हमें एनर्जी आ जाए, हम में किसी और दूसरे तीसरे फूड, दाल चावल और चीज़ों पे डिपेंड करना बंद कर दें, तो हम क्या करेंगे, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं। तो इसी प्रकार जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं वो किसी पे डिपेंड नहीं होते हैं, और Photosynthesis और केमिकल सिंथेसिस इन दोनों के थ्रू नॉट ओनली, देखिए बहुत स्पष्ट लाइन लिखी हुई है यहाँ पे, not only photosynthesis but also chemical synthesis also responsible behind primary producers. तो केमिकल सिंथेसिस भी हो सकता है प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के लिए, कहने की बात है। प्लांट, ग्रीन प्लांट, कुछ बैक्टीरिया, एल्गी जो Photosynthesis का प्रोसेस करते हैं या Chemosynthesis का प्रोसेस करते हैं, उनको प्राइमरी प्रोड्यूसर्स बोलते हैं, जिनका एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया। समुद्र में जहां पे प्रकाश नहीं पहुंच पाता है, समुद्र में ओशनिक रीजन में जहां पर लाइट की प्रेजेंस नहीं होती है, वहां पर भी प्लैंकटन्स होते हैं ये, और ये केमिकल सिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू क्या करते हैं, अपना फूड खुद से बनाते हैं, इसलिए ये भी एक प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं। समझ गए? तो प्लैंकटन्स जो कि ओशन के रिज में पाए जाते हैं, टॉप बॉटम में पाए जाते हैं, वो भी अपना फूड बनाते हैं और प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं, उनमें Photosynthesis का कोई रोल नहीं होता है, वो भी प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के अंतर्गत आते हैं। ठीक, ओके। अब एक बारी थोड़ा सा डिफरेंस समझ लेते हैं कि प्रकाश संश्लेषण और Chemosynthesis, Photosynthesis और Chemosynthesis में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे हिंदी गलत लिखा हुआ है, यहाँ प्रकाश संश्लेषण और यहाँ पे होना चाहिए कि यहाँ पे होना चाहिए रसायन संश्लेषण, ठीक है, रसायन संश्लेषण। तो Chemosynthesis एंड Photosynthesis में क्या डिफरेंस है यहाँ पे एक बारी समझ लीजिए। Photosynthesis जो होता है ये सन के उपस्थिति में होता है, सनलाइट जरूरी है। लेकिन Chemosynthesis क्या होता है, ये सिर्फ डे टाइम में नहीं, सिर्फ डे टाइम में नहीं बल्कि नाइट टाइम में भी हो सकता है। तो कहने का मतलब, अगर आपसे कोई सिंपल सा सवाल पूछे क्या Photosynthesis 24 आवर्स होता है, नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि सनलाइट की जरूरत है। क्या Chemosynthesis 24 आवर्स हो सकता है? यस हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें केमिकल्स की जरूरत होती है। ठीक है, Photosynthesis में जैसे नाम से है, फोटोन, फोटोन से निकला है, फोटोन से फोटो निकला है। ठीक है, फोटोन, फोटोन ऊर्जा का पैकेट होता है जो सन से आता है। ठीक है, इसमें लाइट जरूरी है, यस बिल्कुल, बिना लाइट के Photosynthesis पॉसिबल नहीं है। लेकिन Chemosynthesis पॉसिबल है, यस पॉसिबल है। ठीक है, कैसे होता है, कैसे होता है, एक रिएक्शन दिया हुआ है जो कि आपका काम का नहीं है, लेकिन आप समझ लो। कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में, कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, और वाटर की प्रेजेंस में, वाटर की प्रेजेंस में सनलाइट जब किसी ऑर्गेनिक मटेरियल कार्बन पे पड़ती है, वाटर भी होना चाहिए, कार्बन भी होना चाहिए, और सनलाइट पड़ रही है किसी प्लांट पे, तो क्लोरोफिल की मदद से ये क्या करता है, जो प्लांट्स होते हैं वो अपने आप को एनर्जी में तोड़ते हैं। एनर्जी क्या है ये, C two H twelve O two क्या है ये, ग्लूकोज, ग्लूकोज फ्रक्टोज, फ्रक्टोज का फॉर्मूला पता होना चाहिए आपको। तो ग्लूकोज, ग्लूकोज बनाया और ऑक्सीजन रिलीज। प्लांट्स देखिए यहाँ बहुत सिंपल सी चीज लिखी हुई है, प्लांट्स अपना फूड कैसे बनाते हैं, कार्बन प्लांट हो गया, उनके साथ वाटर है, ठीक है, सनलाइट आया, क्योंकि प्लांट्स में क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल की मदद से सनलाइट को कार्बन और हाइड्रोजन या कार्बन और पानी की उपस्थिति में सनलाइट की मदद से जो है, क्लोरोफिल की मदद से अपना जो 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 चीज़ था, जो सनलाइट प्राप्त हुई, उससे इन्होंने क्या बनाया, एक ग्लूकोज बनाया। ठीक है, और ग्लूकोज से क्या मिला उनको, एनर्जी मिली। हम भी, हम क्या करते हैं, ग्लूकोज ही तो बनाते हैं, एनर्जी मिलती है ग्लूकोज से। ठीक है, ग्लूकोज ऐसे सीधे खा लेते हैं, ये लोग ऐसे बनाते हैं, और क्या रिलीज करते हैं, ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। तो कार्बन बाहर से लिया, इसलिए कहते हैं कि प्लांट्स क्या करते हैं, प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। देखो एब्जॉर्ब कर रहा है, और पानी चाहिए होता है, एच चाहिए होता है, ये मिल गया, सनलाइट मिल गई, क्लोरोफिल प्लांट के अंदर है, क्या बना दिया इन्होंने, ग्लूकोज बना दिया और ऑक्सीजन रिलीज कर दिया। यही तो सिंपली हम लोग पढ़ते चले आते हैं, यही चीज़ तो पढ़ते हैं अब तक। ठीक है, अब Chemosynthesis की बात करते हैं। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस ऑफ environment, जो ऑर्गेनिक नहीं है, इनऑर्गेनिक है environment.
उनको एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए क्या करते हैं, Chemosynthesis प्रोसेस होता है। अब Chemosynthesis प्रोसेस में क्या होता है, इसका भी फॉर्मूला यहाँ पे देख लो। कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में यहाँ पर जल नहीं होता है, यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड होता है, एच टू एस होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड आया, कार्बन डाइऑक्साइड आया, सल्फ्यूरिक एसिड आया, बैक्टीरिया है वहां पर, बैक्टीरिया केमिकल, वही बैक्टीरिया आ गया, उनके पास भी क्लोरोफिल होता है, उसकी मदद से शुगर बना जाता, शुगर बन जाता है और शुगर के साथ साथ सल्फर बनता है। यहाँ पे ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। जो Chemosynthesis प्रोसेस करेंगे वो कभी भी ऑक्सीजन रिलीज नहीं करेंगे, इस पॉइंट से प्रूफ होता है, ठीक है। वो हमेशा क्या निकालेंगे, सल्फर रिलीज करेंगे अपने अंदर से। इसलिए जो जो टॉयलेट्स, बायो टॉयलेट्स की बात होती है, जिन टॉयलेट्स में केमिकल को एजेंट के तौर पे यूज करते हैं, उन केमी उन उनमें से क्या निकलता है, सल्फर निकलता है बायो टॉयलेट्स में, अगर साइंस टेक्नोलॉजी में पढ़ाया आपने तो, ठीक है। केमिकल को एज अ डिकम्पोजर एजेंट के तौर पे जहां पे यूज करते हैं वहां पे सल्फर रिलीज होता है, ना कि ऑक्सीजन रिलीज होता है। ये बात ध्यान रखना, इस स्लाइड से आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो ये बात हो गई हमारी डन। तो यहाँ पे एक तरीके से और दिया हुआ है Photosynthesis और Chemosynthesis के बारे में, आप जो है यहाँ से देख सकते हैं। मैंने समझा दिया जितना समझाना था, और बहुत सारे डिफरेंस है, क्या बाई कम बाई प्रोडक्ट क्या होता है, ये सब चीज़ तो मैंने आपको बता दी कि बाई प्रोडक्ट क्या होता है। क्लोरोफिल, अब यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि क्लोरोफिल हो, जिसमें Chemosynthesis तो वहाँ पे जरूरी नहीं है कि क्लोरोफिल हो, यहाँ पे रिक्वायर्ड है क्लोरोफिल हो, ठीक है। सल्फर देखो समझ गए, ओके। ये चीज़ें अभी और आगे आएंगी। ये देखो यहाँ पे हाइड्रोथर्मल, यहाँ पे बात हुआ है, देखो main source, main site of occurrence, जो ऐसे कीमो, जो Photosynthesis है, Photosynthesis है उसका मेन साइट कहाँ पे होता है, photo leaves of the plants, plants के लीव पर होता है, पत्तों पर होता है, ठीक है, Photosynthesis. लेकिन जो Chemosynthesis प्रोसेस होता है सी फ्लोर के पास होता है, जो Hydrothermal vents होते हैं। Hydrothermal vent क्या होता है, हाइड्रोथर्मल, देखो इस इमेज में, ये देखो ये सी फ्लोर का है, सी का फ्लोर है, देखो वहां पर भी तो कुछ हो रहा है, वहां पर भी नए नए जीव उत्पन्न हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, Hydrothermal vent. Hydrothermal vent क्या है, एक प्रकार का जो है एक सी फ्लोर में एक प्रकार का दरार है, ठीक है, जहां से क्या होता है, जहां से हीटेड वाटर निकलता है, ठीक है, भूतापीय रूप से गर्म पानी इसी से निकलता है, इसको जो है एक Hydrothermal vent बोलते हैं। Hydrothermal vent के आसपास बहुत सारे जीव रहते हैं, इन जीव का जो कार्यक्रम चलता है, ये जिंदा जिस प्रणाली से रहते हैं, उसका नाम है Chemosynthesis, ठीक है, Chemosynthesis. तो Chemosynthesis प्रोसेस के मदद से जो वहाँ पर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो जिंदा रहते हैं। और Chemosynthesis प्रोसेस में इनको सल्फ्यूरिक एसिड कहाँ से मिलता है, एच टू एस कहाँ से मिलता है कीमो से, तो ये Hydrothermal vent से ही हाइड्रोजन सल्फाइड निकलता है और हाइड्रोजन सल्फाइड की मदद से ये क्या करते हैं, अपना फूड प्रोड्यूस करते हैं। नहीं समझ पाए? देखो कार्बन था इनके पास ऑलरेडी, वाटर में तो वाटर है ही, हाइड्रोजन सल्फाइड चाहिए था, हाइड्रोजन सल्फाइड मिला कहाँ से, जो Hydrothermal vent है वहाँ से मिला, जो समुद्र के अंदर छोटी छोटी दरारें होती हैं, जो समुद्र के अंदर छोटी छोटी दरारें होती हैं, उन दरारों से Hydrothermal vent निकल, Hydrothermal vent बनता है और Hydrothermal vent से क्या निकलता है, हाइड्रोजन सल्फाइड निकलता है। हाइड्रोजन सल्फाइड की मदद से शुगर बनता है और शुगर के साथ साथ सल्फर के कंपाउंड ये रिलीज करते हैं। I hope कि इतनी बात समझ में आई होगी, इससे ज़्यादा डिटेल डिस्कस करने की ज़रूरत अभी नहीं है। अब बात करते हैं Consumers पे आते हैं, Heterotrophs, ठीक है, या Phagotrophs बोल सकते हैं इनको। ये क्या होते हैं, वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो इनकैपेबल होते हैं, किसके लिए, प्रोड्यूसिंग देयर ओन फूड, खुद का खाना नहीं बना सकते हैं। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो खुद का फूड प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं उनको बोलते हैं Consumers. ये डिपेंड करते हैं ऑर्गेनिक फूड पर जो प्लांट या एनिमल के द्वारा बनाया जाता है या दोनों के द्वारा बनाया जाता है। Consumers को भी दो तरीके से डिवाइड किया जा सकता है, एक माइक्रो Consumers होते हैं, एक मैक्रो Consumers होते हैं। Photosynthesis से देखिए प्लांट बना, प्लांट से Autotrophs, प्लांट्स को खाया जो है ये Heterotrophs ने, ये खरगोश है, खरगोश ने इस प्लांट को खाया तो ये भी जिंदा है, Photosynthesis से ये प्लांट जिंदा है, तो इस प्रकार एक साइकिल पूरा हुआ। ओके, तो माइक्रो, अब ये माइक्रो और मैक्रो की बात हम लोग आगे करेंगे कि माइक्रो Consumers कौन होते हैं, मैक्रो Consumers कौन होते हैं, वो हम आगे करेंगे। थर्ड जो होता है वो होता है, एक मिनट, Decomposers, अपघटक। तो Decomposers क्या होते हैं, मैंने बताया कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो प्राइमरी producers और सेकेंडरी यानी कि Consumers या Heterotrophs, इनको डिकम्पोज करते हों। तो स्लाइड पर वापस लौट के आते हैं। देखिए प्राइमरी producers की हम लोग बात कर रहे थे, जस्ट अ सेकेंड, हाँ, Consumers, Heterotrophs हमने ये समझ लिया। देखो प्राइमरी producers सबसे बॉटम में होते हैं, सबसे ज़्यादा मात्रा में होते हैं, प्राइमरी producers उनसे कम मात्रा में होते हैं, प्रोड्यूसर्स से कम मात्रा, मात्रा में होते हैं, लेकिन सेकेंडरी Consumers से ज़्यादा मात्रा में होते हैं। और जो सेकेंडरी Consumers होते हैं वो टर्सरी Consumers से ज़्यादा मात्रा में होते हैं, यानी टर्सरी Consumers सबसे कम होते हैं। तो टर्सरी Consumers में वो होते हैं जो एकदम मांस खाते हैं, वो लोग होते हैं। टेन परसेंट रूल क्या है वो सब हम लोग आगे समझने वाले हैं कि what is ten percent rule and all that. फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पे ही अबायोटिक फैक्टर्स को समझेंगे। तो सबसे पहले Decomposers, Decomposers को समझ लेते हैं। देखो दो चीज़ें होती हैं, एक Decomposers होते हैं, डेट्रीवोरस होते हैं, ठीक है।
Decomposers क्या होता है? Decomposers is an organism that break down dead organic matter in the environment. क्या होता है? Decomposers होते हैं वो जो, जैसे सपोज करो कि मेरा ये हाथ है, ठीक है, और इस हाथ को डिकम्पोज करना है। देखो दो तरीके से इसको डिकम्पोज किया सकता है, एक तो Decomposers की मदद से, एक डेट्रीवोरस की मदद से। डेट्रीवोरस और Decomposers में क्या डिफरेंस है? तो सपोज करो इस हाथ पे मैंने Decomposers डाला और इस हाथ पे डेट्रीवोरस डाला। तो Decomposers क्या करेंगे, सबसे पहले Decomposers मेरे हाथ पे एंजाइम रिलीज करेंगे। Decomposers, ठीक है, एंजाइम रिलीज करेंगे। एंजाइम मेरे हाथ को धीरे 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 करके काटेगा, तोड़ेगा, अलग करेगा, ठीक है। और जो तोड़ेगा, काटेगा, अलग करेगा, तो मेरी बॉडी से, इस हाथ से क्या निकलेगा, न्यूट्रिएंट्स निकलना स्टार्ट होगा, और न्यूट्रिएंट्स को खा के वो डिकम्पोजर जिंदा रहेगा। ये होगा Decomposers का काम। डेट्रीवोरस क्या करेगा? डेट्रीवोरस क्या करेगा कि डेट्रीवोरस इसमें एक एक, इसमें कोई प्रकार का एंजाइम रिलीज नहीं करेगा, इसको खाना स्टार्ट कर देगा धीरे धीरे करके, कोई एंजाइम रिलीज, इसको धीरे धीरे खाना खा स्टार्ट, तो इसमें जो न्यूट्रिशन है उसको खाएगा और जो गैसेज है उसको रिलीज कर देगा। यही डिफरेंस होता है। वो एंजाइम रिलीज करते हैं, बिना एंजाइम रिलीज किए खुद से खाता है। तो डेट्रीवोरस इज अ Decomposers, एक प्रकार से डेट्रीवोरस एक प्रकार का Decomposers होते हैं जो कि खाते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर को और डाइजेस्ट करते हैं इंटरनली टू गेन न्यूट्रिशन। अब अंदर खाएंगे, खा के डाइजेस्ट करेंगे और न्यूट्रिशन प्राप्त करेंगे, ठीक है। जैसे इसके examples earthworms, millipedes, sea stars, crabs वगैरह हैं। Decomposers के एग्जाम्पल्स कौन से? बैक्टीरिया, फंगस हैं, प्रोटिस्टा है, ये सब एग्जाम्पल है जो है Decomposers के। तो Decomposers एंजाइम सिक्रीट करते हैं, ये खाते हैं और खा के ही अपने पेट में पचा के न्यूट्रिशन लेते हैं डेट्रीवोरस। और Decomposers न्यूट्रिशन उस पर क्या एंजाइम रिलीज करेंगे, और एंजाइम रिलीज करेंगे तो उससे न्यूट्रिशन निकलेगा और न्यूट्रिशन को खा के जिंदा रहेंगे। तो ये डेट्रीवोरस Decomposers में डिफरेंस है। ये हम लोग आगे समझेंगे, फिलहाल अभी बस यहाँ पे रुकेंगे। हम लोग इतना समझ लिए हैं। तो हमने क्या क्या समझा? हमने प्रोड्यूसर्स को समझा, हमने प्राइमरी Consumers को समझा, हमने हमने प्राइमरी Consumers को समझा, सेकेंडरी टर्सरी अभी आगे आएगा, ये सब चैप्टर्स हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। हमने सिर्फ Consumers को समझा और Decomposers को समझा, इतना समझने की कोशिश करी। ये एक Phagotrophs याद रखना, ये Consumers को ही बोलते हैं, Heterotrophs को ही बोलते हैं Phagotrophs। तो ये कुछ नाम है जो आप याद रखना। टेन परसेंट रूल तो आपको पता होगा कि एक लेवल से दूसरे लेवल में सिर्फ एनर्जी का टेन परसेंट ही ट्रांसफर होता है। जैसे कि सपोज करो कि घास खाने से नौ हज़ार कैलोरी मिली, तो घास को जो खाएगा उसको नौ सौ कैलोरी ही मिलेगी, ठीक है। और जो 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 जिसने घास को खा के ये जिंदा हुआ, सपोज करो मिलीपीड्स है, इसको जो खाएगा उसको इसका दस परसेंट मिलेगा, नब्बे कैलोरी मिलेगी। तो ये टेन परसेंट रूल है कि आगे आगे एनर्जी का ट्रांसफर सिर्फ टेन परसेंट होता है, इसी को बोलते हैं टेन परसेंट रूल। ये सब समझाऊंगा आगे चल के जब भी ज़रूरत पड़ेगी इसकी, तो वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो ये आज का क्लास था। अगर आपको लगता है क्लासेस बेनिफिशियल तो let me know in comment section.
और कमेंट सेक्शन में आप बताते रहिए, अगर देखो एप्रिसिएशन ही मैटर करता है, आप लोग अप्रिसिएट करेंगे तो ही चीज़ें बहुत आगे हम लोग कंटिन्यू कर पाएंगे, ये बहुत बहुत ज़रूरी चीज़ है। कमेंट सेक्शन में बताइए जो चीज़ें समझ नहीं आती हैं, क्या चीज़ें नहीं चाहिए वो चीज़ बता सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ जितना संभव हो शेयर कीजिए ताकि कोर्सेज को और उम्दा तरीके से बनाया जा सके। Thank you so much for watching.